Okay, now this one is the third part of English verbs form जो English की जो वर्ब की अलग-अलग forms होती है उसी का ये third part है तीसरा वीडियो है तो चलिए इसको start कर लेते हैं आज के session को जकड़ना देखेगा means होता है clinch, clinch, clinch means होता है जकड़ना ये आपकी first form भी है वर्ब की, तो वर्ब की first form भी कह सकते हैं इसी को बर्ब की base form भी बूला जाता है जबकि second और third forms देखेगा second form है जबकि ये third form है ठीक है तो रोहन रिया के हातों को जकड़ लिया था, तो रोहन ने देखेगा रिया के हातों को जकड़ा हुआ है, ठीक है, पकड़ा हुआ है रोहन तो इसमें देखेगा काम करने वाला कौन है रोहन है ठीक है head cleansed ठीक है लिया था means आपका past perfect tense है ठीक है रिया's hand तो रिया के हाथ को उसने पकड रखा जकड रखा है कह सकते हैं क्लिंच कर लेना एक दम जकड लेना ठीक है तो क्लिंच होता है जकडना आगे बात करें तो अगला word देखेगा है grind तो grind करते हैं grinding करना मनला पीसना किसी चीज़ को grinding करते हैं मनला पीसते हैं बर्व की यह first form है ठीक है यह बर्व की first form है base form भी इसको बोला जाता है तो जबकि ground और ground यह अपकी second और third form हो जाएंगी इस ओखली में डाल करके कोई चीज जो है उसको पीसा जा रहा है कहीं न कहीं उसको grinding किया जा रहा है तो सारे मसाले तो सारे मसाले को एक साथ पीस दो तो एक साथ मिस पीसने की बात किजिए आप देखेगा इसको यह imperative sentence है ठीक है grind all the spices तो grind मिस पीस दो all spices मिस होते है सभी मसालों को चुके दर मिस एक साथ ठीक है तो एक साथ पीसने की बात की गई है grinding करना अगला word है that is to sweep sweep करना sweep मिस होते है जाडू लगाना आप देखेगा जाडू लगाया जा रहा है तो जबकि इसकी जो second form हो जाएगी sweep और third form भी sweep तो यह same रहती है second और third forms है ना sweep ही रहती है sweep का sweep घर में जाडू लगा दो यहाँ पर भी देखेगा imperative sentence है जाडू लगाने की बात की गई है imperative sentence है ठीक है color थोड़ा सा change कर लेते हैं yes तो sweep the house तो sweep में जाडू लगा दो the house घर में ठीक है तो घर में जाडू लगाने के लिए बोला गया है तो बहुत ही simple है आप लोग सभी जानते हैं to sweep करना है ना जाडू लगाना अगला वर्ड देखेगा अगला वर्ड है become आप देखेगा become में एक तो वर्ड में सोता है होना ठीक होना भी होता है इसके लाब बनना भी है ना become इसोना जैसे कुछ लोग teacher बनना चाते है होना चाते है become यहाफर second form है और यह third form है ठीक है वर्ड की तो यह वर्ड है सभी तो यहाँ पर देखेगा मैं एक teacher बनना चाहते हूं या फिर होना चाहते हूं बनना चाहते हूं ठीक है I want देखेगा I want to become become is होना बनना a teacher I want to become a teacher मुझे एक teacher बनना है या फिर फिर होना है ठीक है तो यहां पर बनने की बात की गई है अगले वर्ड की बात करें आरोप लगाना देखेगा Elise करना Elise मिस क्या होता है आरोप लगाना ठीक है Elise यहापर बर्व की second form हो जाएगी यह अपका बर्व की first form है और जब कि यह third form है और यह same रहती है second और third form ठीक है Elise होता है Elise करना मिस अपका दोस लगा देना किसी पर आरोप लगाना ठीक है वकील ने उसके पिता पर आरोप लगाया तो लॉयर है वही लॉयर जो है वो तो हमारा डिवर हो गया काम करने वाला तो वकील ने जो है elized his father तो उसने आरोप लगा एक इस पर उसके पिता पर उसके पिता पर उसने आरोप लगा दिया अगले वर्ड में देखेगा बकवास करना तो देखेगा बकवास करे रहे जा रहे हैं तो इसमें क्या है बैवल करना बैवल ठीक है यह वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है बैवल्ड होता है सेकंड फॉर्म जबकि बैवल्ड थर्ड फॉर्म में भी सेम होती है दोनों ही फॉर्म से लग लग सेकंड और थर्ड सेम रहती है वह बहुत बक्वास करता है तो वह बहुत बक्वास करता है तो यह बता रह यहां पर की जा रही है तो बैबलर चले बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला वर्ड है इस अवाइड आवइड मिस होता है टालना चीज गई अवाइड करना किसी को लगाता टालना अब देखेगा यह इनको अवाइड कर रहें अवाइड यहां पर बर्ब की सेकेंड फॉर्म है य तो यहाँ पर imperative sentence है, don't try to avoid me, don't try, कोसिस मत करो, to avoid miss, टालने की, me miss, मुझे, तो मुझे टालने की कोसित मत करो, तो इस तरीके से यह आपका sentence, one जाएगा, ठीक है, avoid करना, अगला वर्ड है देखेगा, arrive, तो यह तो आप लोग सभी अच्छे से जहनते हैं, arrive miss होता है, पहुंच ना, first form है, second और third form, same रहती है, arrived, ठीक है, जैसे मैं घर पहुंच गया, I have, तो मैं यहाँ पर आई लगाएंगे, मैं के लिए, ठीक है, have arrived home, तो मैं घर पर पहुंच गया, बहुत simple था, चलिए आगे बढ़ते हैं, argue करना, argue में इस होता है, बहस करना, argued हो जाएगा, argued, ठीक ह ठीक है, don't argue with me, तो मेरे साथ बैज मत करो, don't argue with me, तो मेरे साथ बैज मत करो, अगले वर्ड की बात करें, तो अगला वर्ड है, देखेगा, स्विकार करना, स्विकार क्या है, approve कर देना, approve में स्विकार कर दिया है, यहाँ पर वर्फ की second form है, approved है, और third form यहाँ पर हो एप्रूब्ड, ठीक है, मैं तुमारी प्रेमिका को शुिकार नहीं करता, तो देखेगा, मैं, मैं किसके आई हो जाएगा, नहीं करता है, ता यह तातीते वाला है, तो don't approve, शुिकार नहीं करता, of your girlfriend, मैं तुमारी जो girlfriend है, है ना, तुमारी प्रेमिका है, उसको बिलकुल भी सुिकार नहीं करता, आप देखेगा, यह महा से तो बड़ा मोडने में लगे, बेंड भी मोडना, ठीक है, तो मोडने में लगे हैं, तो यह अब बर्प की first form है, बेंड, वहीं बेंड, second form हो जाएगी, third form इसमें भी ENT, ठीक है, तो यह second and third form हो जाएगी, उसने आसानी से लोहे की रोड को मोड दिया, आसानी से तो नहीं मोडा है, देखेगा हालात क्या हो गएं उसके, है ना, तो ही मिस उसने बेंड, यहाँ पर बर्प की second form लगाई गई है, the iron rod, तो उसने लोहे की जो रोड थी उसको मोड दिया, easily means बड़े ही, आसानी से, तो आसानी से तो नह दर्वाजा कोल दो, हवा आ जाएगी, open the door, the air will come, बहुत सिंपल है, चलिए आगे बढ़ते हैं, बंद करना, close भी होता है, close, close हो जाएगा, ठीक है, close the door, यह भी सिंपल है, बिलकुल, yes, verb, इन, इसमें दर्द होना, तो पैन, पैन देखेगा, है ना, पैन होता है, पैन वर् ने, since yesterday, तो देखो मेरे हाथ में दर्द हो रहा है, है ना, तो इस तरीके से पट्टी वट्टी बादने की कोशिस की जा रही है, तो पैन तो आप लोग अच्छे से जानते हैं, अगला वड़े चोट लगना तो हर्ट होती है, हर्ट कर देना, तो यह बर्व की first form है, second form be hurt, तो देखेगा, सभी form same रहती है, first, second and third form सभी एक जैसी रहती है, don't hurt him, उसको उसका दिल मत दुखाओ, है ना, उसको हर्ट मत करो भी है, चोट मत लगाओ, उसके दिल को थोड़ा लगता है जाकर, कि यार, ठीक है, आगे बात करें, तो no, no means होता है, जानना, ठीक है, verb की first form होती, no, new होती, इसकी second form, जबकी non होती, इसकी third form, इसमें देखेगा, तीनो forms अलग अलग है, verb की, first में होता है, no, second में new, के any w हो जाएगा, और third में के no w n हो जाएगा, non, मैं आपको बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, तो I miss मैं, no miss जानता हूँ, you miss तुमको very well, बहुत अच्छी से, मुझे बहुत अच्छी से मालू है, तुम्हारे बारे में, है न, अब देखेगा, leave, leave में होता है, निकलना, छोड़ना, left कर देना, इसकी verb की second form हो जाएगी, third form भी same रहेगी, ठीक है, second, third, same रहती है, मैं office से निकल रहा हूँ, I am leaving the office, तो देखेगा, I am leaving the office, simple है, दोड़ना, तो देखेगा, run, ran, run, तो first form होती है, run, second form होती है, ran, यहाँ पर A आ गया, third form यहाँ पर फिर दुवारा वही आ जाती है, lot करके, first वाली, तो first और third A जैसी होती है, second form ran हो जाती है, ठीक है, वो रोज़ना दो किलो मेटर दोड़ता है, he runs two किलो मेटर दोड़े, तो दिली दो किलो मेटर दोड़ लगाता है, देखेगा, कितना जवाज इस तरीके से दोड़ लगा रहा है, चलिए, यह रहा, आज का अंतिम वर्ड, दात से कटना, तो बाइट करना, अब देखेगा, यह पूरा ही पूरा, पैर ही इनका भई, परेशान कर दे रहा है, काट ले रहा है, तो बाइट की सिकेंड फॉर्म होती है, बिट, बर्ब की सिकेंड फॉर्म क्या है, बिट, और थर्ड फॉर्म होती है, बिटन, चीक है, बाइट, विट, विटन, कुता ने मुझे अपने दातों से काट दिया, देखो, कुता ने भई क्या किया, त तो डॉग बिट मी बिट इस टीद तो उस डॉग मैं मुझे अपने टीद से दातों से कौट खोया है तो इस तरीके से आप कह सकते हैं चलिए आज के इस सेशन में वह सितना ही फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए गोड बाई